राम राम किसान मित्रों, आज की इस वीडियो में मैं आपको श्री राम की एक और ही अच्छी और बेटर प्रोडक्शन देने वाली प्रजाति के बारे में आपको जानकारी देंगे, जिसका नाम है shriram सोलह अड़सठ। इससे पहले मैंने आपको सोलह छियासठ के बारे में बता दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप जा करके उसे देख सकते हैं। तो आज की वीडियो जो है वो पूरी तरीके से केंद्रित रहेगी श्रीराम सोलह अड़सठ के बारे में। श्रीराम सोलह अड़सठ की पूरी जानकारी आपको मिलेगी कि यह कितने दिन में पक करके तैयार हो जाती है, कितना उत्पादन देती है, तेल की प्रतिशत मात्रा कितनी पाई जाती है, किन किन रोगों के प्रति प्रतिरोधी होती है जिसके इसकी वजह से खर्च कम लगते हैं, साथ ही कितनी शाखाएं निकलती हैं और पौधे की ऊंचाई क्या होती है, किन किन क्षेत्रों में इसकी बुआई की जा सकती है, इत्यादि सारी जानकारी आपको मिलेगी। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा और अन्य किसान मित्रों के साथ साझा भी जरूर कीजिए, जिससे वो इसके बारे में जान सकें और इस प्रजाति की लगा करके और अच्छा खासा उत्पादन ले सकें। बात करते हैं श्रीराम सोलह अड़सठ की, तो इसे बनाने का और मार्केट करने का काम D C M Shriram company का है। इस प्रजाति की बुआई आप समय से और पछेती दोनों ही समय में कर सकते हैं, यानी कि आप इसे पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर तक आसानी से बुआई कर सकते हैं। इसे सिंचित और असिंचित दोनों ही इलाकों में आप बुआई कर सकते हैं। अगर बात करें इसके परिपक्वता अवधि की तो एक सौ पच्चीस से एक सौ तीस दिन में यह पक करके तैयार हो जाती है। अगर बात करें उत्पादन की तो बारह से चौदह क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन देती है, जो कि आपको समय पर बुआई करने पर मिल पाएगा। और अच्छी खासी मतलब सिंचाई सिंचित इलाकों में अगर आप बुआई करते हैं तो यह उत्पादन आपके लिए है। अगर आप असिंचित क्षेत्र में बुआई कर रहे हैं, साथ ही साथ में समय पर बुआई कर रहे हैं तो दस से बारह क्विंटल एकड़ का उत्पादन आपको मिल जाएगा। पछेती प्रजाति में बुआई कर रहे हैं और असिंचित इलाके में कर रहे हैं तो आपको आठ से दस क्विंटल एकड़ का उत्पादन मिल जाएगा। तेल की प्रतिशत मात्रा की बात करें तो बयालीस परसेंट इसमें तेल की मात्रा पाई जाती है। बात करें प्रतिरोधकता की कि किन किन रोगों के प्रति यह प्रतिरोधी है, तो यह भी सोलह छियासठ की तरह सफ़ेद रतुआ रोग और पाले के प्रति सहनशील है। बात करें एक हज़ार दानों के वजन की तो पाँच से छः ग्राम के दाने होते हैं। बात करें अगर शाखाओं की तो इसमें बीस से बाईस शाखाएं होती हैं, जो कि जड़ के थोड़ा ऊपर से निकलना प्रारंभ हो जाती हैं। एक शाखा में लगभग दो सौ सत्तर से दो सौ अस्सी फलियां निकलती हैं और एक फली में लगभग सोलह से अठारह दाने भी होते हैं। पौधे की ऊंचाई की बात करें तो एक सौ साठ से एक सौ अस्सी सेंटीमीटर की होती हैं। बात करें अगर किन किन क्षेत्रों में इसकी बुआई की जा सकती है तो उन सभी क्षेत्रों में आप इनकी बुआई कर सकते हैं जिन क्षेत्र में सरसों का उत्पादन लिया जा रहा है। बात करें बीज दर की कि एक एकड़ में कितना बीज लगेगा, तो अगर आप एक पौधे से दूसरे पौधे की दूरी और लाइन से लाइन की दूरी को मेंटेन करते हुए बुआई कर रहे हैं। यह कार्य हाथ से करना तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है, ऐसे में सीड ड्रिल मशीन ही सबसे ज़्यादा किफ़ायती होती है। तो अगर आप सीड ड्रिल मशीन की से ही बुआई कर रहे हैं या लाइन से लाइन की दूरी, पौधे से पौधे की दूरी को मेंटेन करते हुए बुआई कर रहे हैं तो आपको एक ही किलोग्राम बीज पर्याप्त है एक एकड़ खेत के लिए। वहीं अगर आप छिड़काव विधि से बुआई कर रहे हैं तब आपको एक किलो दो सौ पचास ग्राम से एक किलो पाँच सौ ग्राम बीज भी लग सकता है। देखिए, अगर कल्टीवेटर से बुआई कर रहे हैं तो एक किलो दो सौ पचास ग्राम बीज भी पर्याप्त है। वहीं अगर आप रोटावेटर से बुआई कर रहे हैं तो एक किलो पाँच सौ ग्राम बीज भी लग सकता है, क्योंकि रोटावेटर जो है कुछ बीजों को ऊपर फेंक देता है तो इस वजह से उनका जमाव नहीं हो पाता है। तो कुछ किसान ऐसे हैं जो कहते हैं, जिनका मानना यही है कि जो बीजों का जमाव नहीं होता है उससे तो पौधे उगते नहीं हैं, इसलिए सरसों की बीज जो है वो ज़्यादा लगती है। तो आप इस प्रजाति की बुआई कर सकते हैं और अच्छा खासा उत्पादन ले सकते हैं। आपने अगर इस प्रजाति को लगाया है तो आपको क्या उत्पादन मिला है या आपकी इसके बारे में क्या राय है, यह हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाक से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि फटाक से आपको वीडियो की जानकारी मिल जाया करे जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं। मिलता हूं जल्द ही एक और वीडियो के साथ जो लाएगी आपके खेतों में हरियाली, देगी आपको खुशहाली। जय जवान जय किसान।